अब आपको दिखाते हैं कि तेंद्यूए की हत्या और फिर क्या हुआ सुनिए असम के सोनारी गाउं के लोगों ने इंसानियत की सारी हदे पार कर दी चंद रुपेयों के लिए एक तेंद्यूए का ना केवल शिकार किया बलकि उसके साथ जानवरों से भी 32 सुलोक किया तेंद्यूए को भड़काने के बाद उसे दाव और नाखून नोच कर उसे मार डाला दिखाते हैं आपको वो तेंद्यूआ था, जिन्दा हजारों परभारी था लेकिन मौत के बाद उसकी बोटी-बोटी नोच डाली इंसानों ने जी हाँ, तथा कथित इंसानों ने इसके साथ जानवरों से भी 32 सुलोक किया साधारन मनवाले की रुह भी काम जाएगी देखिए, किस तरह तेंद्यूए को बकरी की तरह लटका दिया गया सरे आम, खुले आम, उसकी मौत का तमाशा बनाया इंसानों ने तेंद्यूए के जब्रे तोड डाले, एक-एक दात निकाले, उसके नाखून तक नोच डाले हद हो गई, ये सब होता रहा गाउवाले देखते रहे, बेजुबान की मौत का तमाशा, मौत के बाद उसकी बोटी-बोटी बेचने का तमाशा बताया जाता है कि गाउवालों ने जंगल से भटके तेंद्यूए को कुलहाडी, लाठी और हतियार से बेरहम तरीके से मार दिया फिर शव के साथ हैवानियत की सारी हदें पार कर दी वन विभाग ने कुछ लोगों के खिलाफ केस दर्चिया है तेंद्यूए के दांत और नाखून नोचने के पीछे जो कारण है, वो कई सवाल खड़े कर रहा है दांत और नाखून की अंतराश्टिय बाजार में काफी मांग करोणों में कीमत मिलती है दांत और नाखून की कहीं ग्रामीडों की अंतराश्टिय तसकरों से साथ कांट तो नहीं जाहिर है तेंद्यूए के सरयाम पूसमोचम का कोई न कोई राज है बहरहाल तेंदुवा आक्रामक था तो लेकिन वन्विभाग भी इस तेंदुवे की मौत के लिए कम जम्मेदार नहीं वन्विभाग की लापरवाही और डर की वज़े से तेंदुवे को मार डाला बताया जाता है कि इस तेंदुए ने कई दिनों से इलाके में कहे ढ़ा रखा था तेंदुए ने एक दरजन मवेश्यों को मार खाया था भेसेली पाथर निवासी लिलेश्वर चांगमाई पर हमला किया था हमले में लिलेश्वर का बेटा रंजीत चांगमाई भी घायल डिब्रुवर मेडिकल कॉलेज में रंजीत भरती लेकिन अफसोस कि तेंदुवे को मारने के बाद लोगों ने उसके एक एक अंग को नोच डाला इन तस्वीरों को देखकर कोई भी गुच्से से भर उठेगा जानवर की मौत का लोग तमाशा देखते रहे बेजुबान की मौत पर हसते रहे और छपपर से बेजान लटका तेंदुवा भूशता रहा आखिर जानवर कौन Bureau Report TV9 भारत वर्ष